असलाम अलेकुम नाजरीन में हूँ शेखरमत अली आप देख रहे हैं Crime Today News नाजरीन कुछ दिन पहले Crime Today News ने illegal connection लेने वाले लोगों की news बताई थी कि कैसे गेर खानुई तरीखे से रात के वक connection ले रहे हैं और उसी वक्त यानि दूसरे दिन Water Works ने कारवाई करते हैं वे वो connection को कट किया उसके बाद Water Works और Vigilance Department आज सेयद नगर इलाके में कई मकानात की तलाशी ली गई जहाँ पर illegal तरीखे से connection लिये जा रहे हैं कुछ लोग कुछ रुपीय लेकर उनको connection दे रहे हैं हाना के जाफर उसेन मेराच रुकने असंबली ने इस बात को वाज़े तोर पे कहा के जो भी गहर खानून तरीके से connection लिया जाएगा या जो देने वाले हैं उन पर भी कारवाई होगी और जो लेने वाले हैं वो लोग भी समल जाए ना ले क्योंकि उनकी ये गलती की वज़े से कई अवाम को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है और इसी बात को नजर में रखते हैं कई लोग खामुशी एक्तियार के वे हैं लेकिन कुछ लोग लगातार कुछ रुपियों के लिए ये धंदा चला रहे हैं लेकिन आज विजिलेंस और वाटरवक्स दिपार्टमेंट आकर तकरिवन इलाखों का जायजा लिया और उन्होंने कहा कि इन पर कारवाई होगी मुखामी अवाम ने भी डिपार्टमेंट से शिकायत की कि हमको पानी नहीं मिलने की वज़े से ये डबल कनेक्शन लिया जा रहा है डिपार्टमेंट की जानीब से ये कहा गया है कि पानी ना मिले तो हमें शिकायत करें आप हमें complaint दे ताकि यहां का जो जुम्मेदार है पानी सप्लाई करने वाला उस पर हम कारवाई कर सकेंगे नाजरीन कुछ लोग की टोली है जो पानी सही तरीखे से अवाम को नहीं दिया जा रहा है इसलिए यहां के रुखने असंबली मले जाफर हुसिन मेराच और कॉंसलर आईशा रुबीना और को आप्शन मेंबर महमुद हुसेन को चाहिए कि अवाम का साथ दे अवाम की परेशनियों को दूर करे और ऐसे इलिगल काम करने वालों पर कारवाई करें उमीद है कि अवाम के यह जो परेशनी है उसको समझेंगे और इस पर जल से जल कारवाई करेंगे शेख शफी के साथ मैं शेख रह्मातली क्राइम टोडे न्यूस हैदराबाद आंडेट मैं थाति करे इस से धर जाने राज रातिर मुना समुला आर स्वाम कारें मोचल क kto देख और इस मिलाजी है लोकल है कि इस पनीडेट चुल्फभा जया जाज़ियात था जो ढ़ता है आज़आ बर आन्ट पर अलना नहीं दूल्स अब हजाओस नाम पर लिए कर दो कर दो